लेटेस्ट नियूस की जानकारी के लिए चानल को सब्स्राइब करें और बेल आइकन दबाएं बिग बॉस 14 की रह चुकी कंटेस्टेंट सोनाली फोगाट का एक बड़ा बयान सामने आया है जिसे सुनकर आप सबी चौक जाएंगे इस बयान में उन्होंने ये बताया है कि बिग बॉस 14 की कंटेस्टेंट रुबीना दिलेख है एक नमबर की घमंडी इंसान जिसके बाद उन्होंने ये बताया है कि वो हमेशा ही राहूल वेद को टार्गेट करते रहती है कि कुछ ऐसा ही बात कहा है सुनाली फोगाट ने एक इंटर्व्यू में रुबीना दिलेख के बारे में कि वो एक नमबर की घमंडी इंसान है जिसके बाद उनका ये बयान काफी तेजी से वाइरल हो रहा है ये तो आप जानते हैं कि सुनाली फोगाट का अब बिग बोस 14 के घर से पत्ता कट चुका है जिसके बाद हर दिन उनका एक नए बयान सामने आते रहता है जिसमें अब इस नए बयान मुनों ने ये बात सामने लाई है कि रुबीना दिलेक है घमंडी इंसान तो वहीं उन्होंने जम कर राहुल वेद की की है तारीफ और यही वज़ा है कि सुनाली फोगाट ने ऐसा कहाई कि उनके हिसाब से बिग बोस 14 के बिनर हो सकते हैं राहुल वेद